आज मैं डिसकस करने वाला हूँ शिव परन तो इस शिव परन में शिव के कई नामों का उच्चारन है इस परन में शिव की स्तुती की गई है और सबसे बड़ी बात ताल को बजाते हुए शिव की अराधना की गई है तो आईए देखते हैं शिव परन इस परन परनुष्य को किरिको बड़ी को मतर भी रस देखते हैं शिव परनघुपला बजय बगाता शी वचको छाष्anız , थारीग थारीटे थारीज थारीटेट थारीटे के दे ठारा Candi अज्गे ङले थाध कैंगाता देझ के दाल मेर फुर्षका के यह लूंडाघ है le ide xَّ तो ये है शिफपरन अब मैं डिटेल में एक एक बोल को दीरे से बजाओंगा ये मैं नीचे लिख के भी आपको बता रहा हूं जब भी आप इसका रियाज करना स्टार्ट करें पहले उसको पढ़िए और दीरे दीरे एक एक बोल को सीखना शुरू कीजिए फिर उसको एक फा पकावज में बजता है उर्टा हाथ ये बोल है टरक, दो उंगलियों को एक के बाद एक बजाना है जिनसे टरक नहीं बजता वो धिट-धिट भी बजाजकते है ये भी बजाजकते हैं ।ो उरो द्रिघ बोल है तो द्रिघ के लिए त्रुक और दा बज Helena बजेगा बोल है थरेकिट प्रखावज का बोल है और डांस में कर्थक नृत्य भी यूज किया जाता है तो थरेकिट को अगर हम तबला पे बजाते हैं तो थरेकिट बोल ही बज़ा आपते हैं तो बोल है ये बोल है तो इसमें ध सिरफ अकेला ही बजता है क्योंकि बहुत तेज टेंपो पे बजता है जो असली बोल है वो है बोल है ओम पे खुला धिन बजाना है तुम और नहां ये है तो ये बोल है तुम और धाघार है उसके बाद है निर्टकर्टटशीवशंभू इसको धीरे से देखते हैं बोल को निर्टकर्टशीवशंभू गिर्गिर्गिर्पाथा किकड़्पाथा तो यह बोल इस पे बज़ेगा निर्टकर्टशीवशंभू मृदंगवीना डफ्त बाजे तो यह बोल है इसमें फिर से द्रिक मैं बजा रहा हूं मृ्री और त्रिक सेम बोल हैं तो लिक का बोल बजा रहा हूं ताल ब्रम आदीनाथ ताल ब्रम आदीनाथ सर्वगून गावदत्थ स्लो में बता रहा हूँ ताल ब्रम आदीनाथ तो टगगा वैसे ही चल रहा है, यहां से सिरफ इसके परकार बदल रहे हैं, पहला मैं बजा रहा हूं तो अब बोल त्र का है पर इसमें आंस है, तो मैं इस बोल पे तुन बजा रहा हूं ताकि उसका सस्टेन उतने ही रहे, तो बोल है उसके बाद है तो यह बोल है अब यह बोल है तान जब ताब जोर से मार के शोड़ोगे तो एक ना की साउंड पीछे बज जाएगी, तो वो तान का बोल सुनने में आएगा तो बोल है तो यह बजा के देखते हैं अब यह बोल पखावच के है अब यह बोल है, यह थोड़ा मुश्किर बोल है, मैं स्लो में आपको समझाता हूँ तो बोल है धगे सबको पता है, सिंपल बोल है दो बार यह मैं बजा रहा हूँ, तो आप छोटी फिंगर से बजा सकते हैं यहां भी वो तान वाला बोल है ना को जोर से मारेंगे, तो नान की साउंड आएगा तो क क को जोर से दबाना है, तो कत का साउंड सुनाई देगा पूरा बोल देखते हैं अब पूरा बोल बजाटे हैं यह गैप, यह तिहाई का मैंने गैप बनाया है, तो इसमें चार का ब्रेक है यह एक याद करने का तरीका है, मैं आपको इजी करके बता रहा हूँ वन टू टू ट्री फॉर काउंट मैं उसको याद करता हूँ, ठीक है यह शिव परन है, एक लेंधी पोर्शन है, यह आप अपनी सोलो में बजा सकते हैं जब आप शिव की प्रेयर करते हैं तब आप इसको गा सकते हैं, घर में, मंदिर में गा सकते हैं वहां बजा सकते हैं अब इसको एक अच्छी टेंपो पे पकावज पे बजा के देखते हैं झाल के देखते हैं रघक षाण्या के देखते हैं कर दो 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 कर